क्या आपके भी WhatsApp अकाउंट में ये वाली प्रॉब्लम आ रही है? You need the official WhatsApp to use this account यानी कि आपके पास कोई भी WhatsApp हो ऑफिशियल WhatsApp या फिर gb WhatsApp या कोई भी WhatsApp यूज़ करते हो तो ये वाली प्रॉब्लम आ रही है आपको तो बिल्कुल सही वीडियो पे आए हो। ये वाली प्रॉब्लम को सॉल्व करने का तरीका क्या है और ये ऑब्वियसली ये प्रॉब्लम आती क्यों है ये भी मैं आपको बताऊँगा, और इसके आपको यहाँ पे इसका सॉल्यूशन क्या है ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। WhatsApp के यूज़र हो तो वीडियो को लाइक कर देना, बिना किसी देरी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप सबसे पहले देख लो, ये वाली आपको प्रॉब्लम आती है आपके WhatsApp के अंदर, चाहे WhatsApp हो या फिर gb या फिर कोई भी तरह तरह के WhatsApp हो, ये वाली प्रॉब्लम आपको फेस करना पड़ रहा है। तो आप इस प्रॉब्लम को जो यहाँ पे कैसे फिक्स कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। आप देखो यहाँ पे ध्यान से, ये प्रॉब्लम कब आती है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। आप सबसे पहले यहाँ पे समझने की बात क्या है, इस प्रॉब्लम का आने का रीज़न क्या है, ठीक है। आप देखो यहाँ पे, यहाँ पे क्या बताया गया है, देखो यहाँ पे you need the official WhatsApp to use this account, मतलब कि इनका कहने का मतलब है आप ऑफिशियल WhatsApp को यूज़ करो, ठीक है। आप चाहे gb WhatsApp का यूज़ करते होगे, लेकिन ऑब्वियसली आप यहाँ पे ऑफिशियल WhatsApp का भी यूज़ कर रहे होगे, फिर भी आपको ये प्रॉब्लम आ रही होगी। तो ये मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना, यानी कि आप gb WhatsApp को भी यूज़ नहीं करते हो, ऑफिशियल WhatsApp भी यूज़ करते हो, तो ये भी आपको शायद से प्रॉब्लम आ रही होगी आपके ऑफिशियल WhatsApp में भी। तो ये क्यों आ रही है मैं आपको बताऊँगा। अगर आपके पास gb WhatsApp है फिर भी आपको ये सिर्फ प्रॉब्लम क्यों आती है, उसका सॉल्यूशन क्या है अभी मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। आप इसका कहना है कि यहाँ पे देख सकते हो using an app other than the official WhatsApp, यहाँ पे आप देख सकते हो the official WhatsApp privacy and security risk, मतलब कि आप जो यहाँ पे WhatsApp के अलावा कोई और WhatsApp यूज़ कर रहे हो, यहाँ पे ये बताया गया है, यानी कि आप कोई WhatsApp भी यूज़ नहीं कर रहे हो, और आप यहाँ पे gb WhatsApp का तो यूज़ कर रहे होगे, तो अभी इसी वक्त आपको उस WhatsApp को डिलीट करना होगा, क्योंकि gb WhatsApp अभी सेफ नहीं है। आप ये मैसेज कौन भेज रहा है मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। आपको ये मैसेज क्यों आ रहा है, आपका WhatsApp ओपन क्यों नहीं हो रहा है, ये भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए अभी यहाँ पे ये आपको जो है मैसेज जो है मीटा की तरफ से आ रहा है। अब WhatsApp की जो ऑफिशियल WhatsApp एप्लीकेशन है वही से ही ये जो मैसेज आ रहा है, क्योंकि आजकल बहुत सारे लोगों का WhatsApp एप्लीकेशन जो है बैन हो रहा है, तो इसकी वजह से यहाँ पे जो ये वाली प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। अब ये वाली प्रॉब्लम आपको इसी वजह से देखने को मिल रही है, काफ़ी सारे लोगों का WhatsApp एप्लीकेशन बैन हो रहा है, तो अभी WhatsApp यहाँ पे यही बार बार आपको भेजता रहेगा। अगर आप gb WhatsApp या फिर प्ले स्टोर से जो है बाहर वाले WhatsApp को यूज़ करते हो तो ये ऑब्वियसली आपको ये प्रॉब्लम आने वाली है। तो इसका पहला सॉल्यूशन क्या है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। अगर आपके पास ऑफिशियल WhatsApp है, ऑफिशियल WhatsApp पे भी ये प्रॉब्लम आती है, इसके लिए भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे पहला तरीका मैं बताऊंगा, अगर आप यहाँ पे gb WhatsApp या फिर कोई भी यहाँ पे बाहर वाले WhatsApp यूज़ करते हो जो ऑफिशियल WhatsApp से अलावा, यानी कि जो प्ले स्टोर के अलावा जो यहाँ पे अलग WhatsApp यूज़ करते हो जो प्ले स्टोर में WhatsApp नहीं है, तो उस WhatsApp को यूज़ करना बंद कर दो, क्योंकि वो WhatsApp आपका डाटा लीक कर रहा है, ठीक है। उसको पहले डिलीट मार दो। अब ये डिलीट मारने के बाद आप ऑफिशियल WhatsApp में आ जाओ, ठीक है। आप ऑफिशियल WhatsApp में आ जाने के बाद आपको ये प्रॉब्लम आ रही होगी फिर भी, या फिर आप पहले से ही ऑफिशियल WhatsApp यूज़ कर रहे हो फिर भी आपको ये प्रॉब्लम आती है। आप बारी आपकी बताऊंगा, ठीक है, इसको कैसे सॉल्व करना है। अब देखो, सबसे पहले आपको अपने ऑफिशियल WhatsApp को डाउनलोड करना होगा और यहाँ पे आपको जाना है WhatsApp के एप्लीकेशन में, और आपको यहाँ पे जो है स्टोरेज के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से सबसे पहले इसको क्लियर कैच और यहाँ से जो है क्लियर डाटा मार देना है, ठीक है। आप ये कर दो, ठीक है। ये जो है आपका दूसरा स्टेप है। अब तीसरा स्टेप बताऊंगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। अभी आपको यहाँ पे जो है अपने ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। अब ब्राउज़र को ओपन करने के बाद अभी यहाँ पे आपको जस्ट सर्च करना है यहाँ पे WhatsApp कॉन्टैक्ट, ठीक है। जस्ट यहाँ पे सर्च करो WhatsApp contact. WhatsApp contact search करने के बाद फर्स्ट में साइड आएगा, इसको ओपन कर लो। इसको ओपन करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करो, यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करते जाना है। यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे देख लो आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे देख लो फर्स्ट में ही WhatsApp मैसेंजर सपोर्ट, यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट यूज़ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से फॉर्म आ जाएगा, तो आपको यहाँ पे फिल करना होगा। यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो है अपना यहाँ पे कंट्री सेलेक्ट करना है। यहाँ पे जो है आपको यहाँ पे देख सकते हो इस साइड में आपको अपना नंबर लिखना होगा, जो भी आपका नंबर है यहाँ पे आपको लिख देना है, ठीक है। मैं एग्जांपल के लिए कोई नंबर यहाँ पे लिख देता हूँ। आपका जो भी मोबाइल नंबर है वही आपको लिखना है, जो कि आपका WhatsApp ओपन नहीं हो रहा है वही आपको नंबर यहाँ पे लिख देना है। लिखने के बाद यहाँ पे आपको ईमेल एड्रेस दे देना है, जो भी आपके मोबाइल के अंदर अभी एक्टिव है ईमेल एड्रेस, वही ईमेल एड्रेस दे देना है, ठीक है। मोबाइल की सेटिंग ओपन करो, जो भी ईमेल आईडी है उसकी का ईमेल आईडी यहाँ पे दे दो। उसके बाद सेम जो आप यहाँ पे ऊपर की तरफ जो भी यहाँ पे ईमेल आईडी देने वाले हो तो वही आपको जो यहाँ पे नीचे की तरफ भी यहाँ पे जो है वही ईमेल आईडी देना पड़ेगा, ठीक है। यानी कि आप जो कि यहाँ पे ऊपर जो भी यहाँ पे जो है जीमेल आईडी दोगे वही सेम टू सेम आपको जो यहाँ पे वही कॉपी करके नीचे भी आपको पेस्ट करके दे देना चाहिए सेम टू सेम। और यहाँ पे पूछेगा how do you use the mobile, मतलब कि how do you use WhatsApp. आपको यहाँ पे जो है एंड्रॉयड सेलेक्ट करना है। अगर आप आईफोन चलाते हो तो आईफोन को सेलेक्ट करो, ऑब्वियसली आप एंड्रॉयड चलाते होगे तो एंड्रॉयड को सेलेक्ट कर देना। उसके बाद सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको लिखना होगा, कुछ लिखना पड़ेगा, ये मैं आपको बता दूंगा आपको यहाँ पे क्या लिखना है, ठीक है। आप यहाँ पे देख लो, आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से लिखना है, ये मैं कमेंट बॉक्स में भी दे दूंगा। देखो यहाँ पे team WhatsApp, my WhatsApp account is not opening, showing you need the official WhatsApp, use this account, so I am using official WhatsApp app, I am not using any unofficial WhatsApp. मैंने आपको बताया अगर आप जी बी WhatsApp यूज़ करते हो तो उसको पहले डिलीट करके ये मैसेज कर देना, ठीक है। जी बी WhatsApp को डिलीट मारो, यानी कि आप कोई बाहर वाले WhatsApp यूज़ करते हो उसको डिलीट मारो। प्ले स्टोर से WhatsApp को डाउनलोड करने के बाद ये प्रोसेस काम करेगा, ठीक है। आप प्ले स्टोर से सबसे पहले WhatsApp को डाउनलोड करो। प्ले स्टोर में आपको ये प्रॉब्लम आती है ना, तो ये मैं आपको प्रोसेस अभी जो यहाँ पे मैं बता रहा हूँ इसको कर लो, क्योंकि हमने यहाँ पे बताया कि अभी हम जी बी WhatsApp कोई भी यूज़ नहीं कर रहे हैं। अब यहाँ पे हम जो है प्ले स्टोर से WhatsApp जो लिए उसी को यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पे मैंने लिखा है I am not using unofficial WhatsApp, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना माई नंबर की जगह में अपना वही नंबर देना चाहिए, वो जो नंबर आपका ओपन नहीं हो रहा है WhatsApp. उसके बाद यहाँ पे देख लो, please fix this problem, please soon as possible. ये मैं आपको कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, सेम टू सेम वही लिखना है, जस्ट वहाँ पे आप नंबर चेंज कर देना, ठीक है। मैंने आपको शॉर्टकट भी बताया, वीडियो को लाइक कर देना। अब ये करने के बाद नेक्स्ट स्टेप के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से जो है आपका जो यहाँ पे ये मैसेज जो है WhatsApp की तरफ चला जाएगा और WhatsApp वाले इसको जो यहाँ पे देख लेंगे और WhatsApp ये WhatsApp के पास जैसे ही आपका मैसेज पहुँच जाएगा, फिर कुछ ही टाइम बाद आपका WhatsApp अकाउंट जो यहाँ पे अनबैंड हो जाएगा और आपका WhatsApp ईजिली यहाँ पे जो है ओपन हो जाएगा, ठीक है। आप इजीली जो है आपका यहाँ पे जो है WhatsApp एप्लीकेशन जो यहाँ पे ओपन हो जाएगा, आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपका जो है इजीली WhatsApp एप्लीकेशन जो है कम्प्लीटली ओपन हो जाएगा। फिर आपको गलती नहीं करनी, कोई अनऑफिशियल WhatsApp को नहीं चलाना है, जो प्ले स्टोर से WhatsApp है वही को यूज़ करना होगा, ठीक है। वही वाला आपके लिए बेस्ट रहेगा। मैंने जो भी प्रोसेस बताया सिंपल तरीका है, आपको सॉल्व हो ही जाएगा। वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। आपका यही आपको अगर कंटेंट अच्छा लगता है तो वीडियो को शेयर कर दो। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।